सुप्रिम कोट ने कभी कहा था कि जमीन छिंजाने से नक्सली बनते है आदिवासी अब खुद जमीन से बेदखलिका दिया आदेश 25 मार्स 2014 को दैनिक भासकर ने सुप्रिम कोट के एक टिपणी को हेडलाइन बनाते हुए लिखा था आदिवासीयों की जमीन हडपने के कारण पैदा हो रहा है नक्सली सुप्रिम कोट जी हाँ ये सुप्रिम कोट की टिपणी थी दरसल जारखन के ततकालिन मुखेमंतरी हमंत सोरेन सहीत अन्य कुछ लोगों पर गैर कानून तरीके से आदिवासीयों की जमीन ट्रांसफर करने का आरोप लगा था सुप्रिम कोट ने तब ये माना था कि जमीन से अलग किये जाने की वज़े से आदिवासी नक्सली बनने को बाध्य हो सकते हैं लेकिन साल 2019 में इसी सुप्रिम कोट ने 11 लाग से अधिक आदिवासीयों को जंगल की जमीन से बेदखल करने का आदेश दिया है 13 फरवरी को सुप्रिम कोट की तीन जज़ों की पीठ ने एक NGO की याचिका पर सुनवाई करते हुए 11 लाग से अधिक आदिवासीयों को जमीन से बेदखल करने का आदेश दिया है इस आदेश की वज़े से करीब 20 राज्यों के आदिवासीयों और जंगल में रहने वाले अन्ने लोग प्रभावित होंगे सुप्रिम कोड का ये फैसला इस वज़े से भी आया क्योंकि केंद्र सरकार आदिवासीयों और वनवासीयों के अधिकारों की रक्षा के लिए बने एक कानून का बचाव नहीं कर सकी एंज्यों की तरफ से जो याची का दायर की गई थी उसमें ये मांग की गई थी कि वे सबी जिनके पारंपारिक वनभूमी पर दावे कानून के तहत खारिज हो जाते हैं उन्हें राज्य सरकारों द्वारा निश्कासित कर दिया जाना चाहिए आसान भाषा में कहें तो आदिवासियों से उन जमीनों का सबुत मांगा गया जिस पर वे रहते हैं कानून दस्तावेच की भाषा ना समझने वाले आदिवासी कहां से सबुत देंगे अदालत में मोधी सरकार पर उन आदिवासियों के प्रतिली दीत्व की जिमिदारी थी जिसे निभाने में सरकार असफल साबित हुई केंद्र सरकार को अपने सुप्रिम कोर्ट में अपने ही कानून के समर्थन में दलिल पेश करनी थी जो सरकार नहीं कर पाई सरकार को जिस कानून का बचाओ करना था वो कानून है वन अधिकार कानून जिसे संसद ने वर्ष 2006 में पारित किया था इस कानून को Forest Act 2006 कहा जाता है इस कानून के मताबिक इन जंगलों में किसी भी गतिविदी को तब तक नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि वेक्ति और समुदाय के दावे का निप्टारा नहीं हो जाता साथी आदिवासी और वनवासीयों के लिए काम करने वाली एक संस्ता सुप्रिम कोर्ट ये बात अच्छे से जानते है कि आदिवासीयों का विस्थापन भारतिय समिधान की पांचवे अनुसूची के प्रावधानों का खुलम-खुला उलंगन है जिसके तहट आदिवासीयों को उनकी पुष्टेनी जमीन और प्राकरतिक संसाधनों पर मालिकाना अधिकारों की गारंटी दी गई है